एजे गाली दे रहा है कोई का बोल रहा है बहीं चोद बोल रहा है दोस्तो अगर आपको बैप स्रीज देखने में मज़ा आता है तो ही इस बीडियो को देखें क्योंकि आज हम आपको तिन ऐसी इंट्रेस्टिंग और सांदार हिंदी बैप स्रीज के बारे में बताएंगे जिन्हें लोगों ने मिस कर दिया इन बैप स्रीज को देखने के बाद आप यकिनन मुवी देखना बंद कर दोगे तो चलिए बीडियो सुरू करते हैं और जानते हैं इन बैप स्रीज के बारे में आप ना मैनी के समान करना एक पार दासर करा दुझे ना जहीं दो चौटक चमन बहाद बार के पालिक लाये करेंगे आपको समद्धू तुमारा काम होई जाए नमबर वन पर है रनवे लुगाई दोस्तो ये बैप स्रीज इस पेसली उन्हें बहुत ज्यादा पसंद आने वाली है जो की कॉमेडी बैप स्रीज देखना बहुत ज्यादा पसंद करते हैं बैप स्रीज में आप देख पाएंगे एक नई ब्राइड को जो की एक्चुल में अपने ससुराल को छोड़ के भाग जाती है और लाज्ट अक इस ब्राइड के पीछे क्या मिस्टरी छेपी हुई रहती है इसी को रिपील करने की कोसिस की गई है इस कम्पलिट बैप स्रीज में बैप स्रीज को रिलीज किया गया है माई 2K21 में वो भी MX फिलियर पर लाजा रहूं किया बाहरा पापा कमी सेक्स किया है हाँ किया है क्या बात कर लो तुम बुल-बुल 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 अलो पापम बुल-बुल पाँ है लडाई कर लिए लग्या बाप रही तो पूरे लंगटो घार मामला है यहाँ तो नहीं बखा दी बुल-बुल एक चपल पड़ेगा भी तुमको इसी समय होसे कहाने आ जागा नमबर टू पर है सनक एक जुनून दोस्तो एक कम्पलेट बैप स्रीज बेस्ट है रोमेंटिक एंड ड्रामा एक्टिविटी के उपर बैप स्रीज की स्टोडी की अगर हम बात करें तो दोस्तो कई बर हमने ऐसा देखा होगा की कुछ लोग सक्सेश पाने के लिए सारी हदे पार कर देते हैं कुछ ऐसी ही कॉंसेप्ट को दिखाने की कोशिश की जाएगी इस कम्पलेट बैप स्रीज में बैप स्रीज में आप देख पाएंगे एक ऐसे पती को जो की अपनी पतनी को ही दाओं पर लगा देता है ओ भी सिर्फ सक्सेश पाने के लिए और लाश्ट अक ओ सक्सेश पाने में काम्याब हो पाता है या फिर नहीं हो पाता है यही सारी चीज़े दिखाने की कोशिश की जाएगी इस कम्पलेट बैप स्रीज में बैप स्रीज रिलिज की गई है एमेक्स प्लेयर पर और इसे आइम डीबी रेटिंग देती है तेन में थ्री पॉइंट से बन की मैं आप जैसे लोगों को समझने लगी हूँ आपके लिए इंसान इंसान ना होकर एक एसेट या लाइबिलिटी होते है अर्ट यू फेड़ अप अफ दिस लाइफ तुम्हें पसंद है ये जिन्दगी क्या बात है मिस्टर आचे पुरोहित हरे ख्वाप की एक कीमत होती है और तुम्हारे ख्वाप की कीमत ने हूँ नमबर तीन पर है एक थी बेगम सीजन टू बेप सरीज बेष्ट है Crime and Mystery Activity के उपर बेप सरीज की स्टोरी एक्चोली में एक सची घटना से ली गई है या फिर कह सकते हैं कि एक Complete बेप सरीज आसिप के लाइफ के उपर बनाई गई है बेप सरीज की स्टोरी की अगर हम बात करें तो बेप सरीज की स्टोरी में सपना के लाइफ को दिखाने की कोशिज की जाएगी कि किस तरह उनके सोहर को कुछ किरिमनल समार देते हैं और उपना रिवेंज उन किरिमनल से किस तरह से लेती है यही दिखाने की कोशिज की जाएगी इस Complete बेप सरीज में बैप सरिच रिलीज की गई एमेक्स पिलेयर पर और इसे आइमडीबी रेटिंग देती है टेन में 6.8 की मैं बोला था आपको बरोसा मात करो हो सकी तो विस सल्तनत बचा ले शुक्रमना आप तक जिंदा है तु उस फोटो के साथ पोस्टर छपआ दो वो एक वांटिड क्रिमिनल है जब तक मेरा मकसद पुरा नहीं हो जाता मैं चुप नहीं बैठोंगे